है जो OSHO कहते हैं एक स्पिरिचुअल लव। पहले आदमी मेडिटेशन सीखे, ध्यान सीखे, अपने भीतर शांत निर्विचार होना सीखे। इस शांति से एक प्रकार की प्रीति उत्पन्न होगी। एक चीज़ हम सब जानते हैं, प्रीति से शांति की झलक मिलती है। एक दूसरी बात, प्रीति से ही शांति की झलक नहीं मिलती। अगर हम शांति को प्राप्त कर लें तो हमारे भीतर प्रीति का फूल उमग आता है। OSHO कहते हैं ना, मेरे सन्यास के पंछी के दो पंख हैं, होश और प्रेम।
हम्म।
अगर हम होश को साध लें तो एज ए बाई प्रोडक्ट जो प्रेम उत्पन्न होगा वो दूसरे प्रकार का प्रेम होगा। अब वो केवल शारीरिक आकर्षण, चेहरे की सुंदरता या हेयर स्टाइल, इन क्षुद्र बातों पे डिपेंडेंट नहीं होगा। कुछ गहरी बात होगी, कहीं कुछ आत्मा से आत्मा का जोड़ होगा। तो शरीर से शरीर का जो आकर्षण है निश्चित रूप से वो तो टेम्पररी होगा। मुल्ला नसरुद्दीन की कहानी <laughs> याद आती है, उसकी प्रेमिका उससे कह रही थी कि चार साल हो गए हमारा संबंध हुए, शादी के लिए तुम हाँ क्यों नहीं कहते? तुम मुझे बहुत प्रेम करते हो मैं जानती हूँ, लेकिन जब भी मैं कहती हूँ निकाह की बात, तुम हमेशा टाल मटोल कर जाते हो। नसरुद्दीन कब तुम पूछ रही हो तो सच बात बता दूं, पहले मैं भी सोचता था कि तुमसे शादी करूंगा, लेकिन जब से तुम्हारी मम्मी को देखा है मैंने, तब से मैं डर गया हूं। कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि बुढ़ापे में तुम अपनी मम्मी जैसी लगने लगोगी, फिर मैं प्रेम प्रेम नहीं कर पाऊंगा। अभी जैसी हो बिल्कुल प्रेम करने योग्य हो। ये नसरुद्दीन जो कह रहा है, ये सबके मन की बात कह रहा है। अगर रंग रूप से आकर्षण है तो वो तो ढल जाएगा, वो तो नहीं रह सकता हमेशा एक सा।
हम्म।
युवावस्था समाप्त हो जाएगी, वृद्धावस्था आ जाएगी। तो जिन चीजों पे हमने बेस बनाया था प्रेम को, वो खुद ही खिसक जाएंगे। किसी के मोती जैसे दांत हैं आज, <laughs> कल को दांत ही गिर जाएंगे, है ना। लंबे सुनहरे काले घुंघराले बाल <laughs> झड़ जाएंगे। मुल्ला नसरुद्दीन का बेटा अपनी मम्मी से पूछ रहा था कि ये जो फोटो लगी कमरे में घुंघराले लंबे कालों वाले वाले जवान आदमी की, ये है कौन? उसकी मां ने कहा, बेटा ये तुम्हारे पापा हैं। उनका फिर अपने घर में जो बुढ़ऊ रहता है टकला, वो कौन है? <laughs> सब आदमी टकले हो जाएंगे, है ना, सब बुढ़ऊ हो जाएंगे। तो जिस आधार पे प्रेम खड़ा था, चूंकि वह आधार ही टेम्पररी है, तो प्रेम स्थायी तो नहीं हो सकता।
हम्म।
फिर इससे दूसरा गहरा थोड़ा प्रेम है, वो है मन का, जहां पे तन की बजाय मन ज्यादा महत्वपूर्ण हो गया।
हम्म।
अक्सर हमारी दोस्ती किसी से जब होती है तो रंग रूप के आधार पर नहीं होती, धन पैसा के आधार पर नहीं होती, कहीं हमारा मन मैच कर रहा है।
जी।
समझो दो व्यक्ति हैं, दोनों गीतकार हैं, कविता लिखते हैं या गाते हैं, है ना। अब इनका जो लगाव है वो थोड़े और गहरे तल पे है, है ना। कालांतर में ये भी नहीं टिकेगा क्योंकि मन भी क्षणभंगुर है, है ना। मुझे याद आती है एक फिल्म अमिताभ बच्चन की, अभिमान या ऐसा कुछ नाम था उसका, जिसमें वो भी कवि हैं और उनकी प्रेमिका भी कवि है, दोनों दोनों के विवाह हो जाता है और फिर एक प्रोफेशनल जेलसी खड़ी हो जाती है <laughs> और बड़ा झगड़ा खड़ा हो जाता है, बड़ी क्लेश खड़ी हो जाती है। तो जहां मन मिल रहे थे एक सीमा तक तो वो ठीक था, है ना।
हम्म।
क्योंकि मैं डॉक्टर हूँ, मैं जानता हूँ मेरे बहुत सारे मित्रों ने डॉक्टर लड़की से शादी की, है ना। तो प्रोफेशनली हो सकता है वो खूब अच्छे हों, उनकी क्लिनिक ज़्यादा अच्छी चल रही, वो ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं, दोनों डॉक्टर हैं, लेकिन उनका परिवार का जीवन जो है बिल्कुल बर्बाद है। एक दूसरे के साथ प्रोफेशनल जेलसी, वो पत्नी आए दिन टोकती रहेगी कि तुम करते क्या हो, क्लिनिक में मक्खी मारते रहते हो, कोई मरीज तुम्हारे पास आता नहीं है, मैं ही तो सबसे ज़्यादा कमाती हूँ। <laughs> नेचुरली पति पत्नी जहाँ दोनों डॉक्टर वहाँ पत्नी ही ज़्यादा कमाएगी, है ना, नेचुरली ऐसा है। पति अगर ज़्यादा कमाता शायद वो कभी इसका उलाहना ना देता, वो अपना कर्तव्य भी समझता है कि धन कमाना मेरी ड्यूटी है, लेकिन अगर पत्नी ज़्यादा कमा रही है तो हर दो चार दिन में बताएगी इस बात को, और पति नाराज होगा, रुष्ट होगा, चिढ़ेगा।
जी।
तो बाहर बाहर से देखने में खूब अच्छा लग रहा है कि दोनों अस्पताल चला रहे हैं, बड़े सफल हैं, भीतर भीतर कोई प्रेम नहीं बचा। तो दो प्रकार के आकर्षण हो गए, एक है शरीर का आकर्षण, है ना, जो कि लंबे समय नहीं टिक सकता। फिर दूसरा उससे थोड़ा गहरा है मन का आकर्षण, है ना, जहां पे कहीं और एक गहरी मैचिंग बैठ रही है, Common interest है, एक ही राह के चलने वाले दो हम सफ़र हैं, तो निश्चित रूप से ये ज़्यादा एंजॉय करेंगे, है ना।
हम्म। Compatibility, common interest.
फिजिकल आकर्षण तो पशु पंछियों में भी वो कोई खास बात नहीं, अगर मनुष्यों ने भी उतना ही किया तो nothing special, it's not human, है ना, it is just animalistic.
जी। right.
तो शारीरिक प्रेम को हम एक पार्श्विक प्रेम समझ सकते हैं ना, कोई खास बात उसमें नहीं है। उससे बहुत गहरा और महत्वपूर्ण है मन का और हृदय का प्रेम, जहाँ एक भीतरी लगाव है और वह लगाव किन्हीं सूक्ष्म मन की बातों पर निर्भर है। हो सकता है उनकी टैलेंट ऐसी है, या ये भी हो सकता है कि टैलेंट बिल्कुल डिफरेंट है, दूसरा व्यक्ति रहस्यमय लगता है, है ना।
हम्म।
समझो आइंस्टीन गणितज्ञ है और उसकी पत्नी कवित्री है, तो दूसरा पर्सन हमेशा एक रहस्य, ऑलवेज ए मिस्ट्री, वो आकर्षण बना ही रहेगा।
जी।
पत्नी नहीं समझ सकती आइंस्टीन का गणित, और आइंस्टीन नहीं समझ सकता पत्नी की कविता, लेकिन एक गहन आकर्षण उनके बीच में रहेगा।
हम्म।
तो यह भी एक बहुत लंबे समय चलता है इस प्रकार का प्रेम, है ना। आइंस्टीन की जो पहली शादी हुई थी वो फिजिसिस्ट से हुई थी, फिर उससे तलाक हो गया, क्योंकि वो एक ही फील्ड के हैं और समहाउ एक प्रकार की होमोसेक्सुअलिटी समझ लो, उनके मन एक से हैं, वो जो विपरीत का आकर्षण है वो नहीं बचा, है ना।
जी। हम्म। ठीक कह रहे हो आप।
तो आइंस्टीन को फिर जल्दी ही तलाक लेना पड़ा, यद्यपि बड़ी मुश्किल से शादी हुई थी, माता पिता तैयार नहीं थे, वो लड़की दूसरी जाति की थी और उस जमाने में जर्मनी में भी जाति प्रथा बहुत तगड़ी थी। तो बिल्कुल आइंस्टीन के पिता जब मर रहे थे तब वो अपनी पत्नी से कह गए कर देना इसकी शादी, वही ये मानता ही नहीं, उम्र निकली जा रही शादी की। तो शादी हुई थी, लेकिन कुछ ही सालों में बात खत्म हो गई, क्योंकि दोनों गणितज्ञ हैं, दोनों भौतिक शास्त्री हैं, तो काम करने के लिहाज से तो ठीक एक दूसरे के हेल्पर हो सकते हैं, लेकिन प्रेम के लिए जो विपरीतता चाहिए मैस्कुलाइन एंड फेमिनाइन क्वालिटीज की, वो वहां पे नहीं होगी, है ना। तो आइंस्टीन ने फिर दूसरी शादी की, वो शादी पूरी जिंदगी चली, क्योंकि वहां पे बिल्कुल एक दूसरे के अपोजिट थे वो। तो मैं, आपने जो सवाल उठाया है तो ये मैंने दो उदाहरण दिए मेरे डॉक्टर्स फ्रेंड्स के बारे में मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ, जिन्होंने डॉक्टरों से शादी की है, उनका जीवन सुंदर नहीं है, हो सकता है आर्थिक स्थिति बेहतर हो, लेकिन जिन्होंने डॉक्टर से शादी नहीं की है, है ना, उनका जीवन ज़्यादा प्रेमपूर्ण है, भले ही वो आर्थिक रूप से उतने सबल ना हो।
जी। जी।